अगर आप लोग email id से किसी भी मोबाइल फ़ोन का लोकेशन, एग्जैक्ट लोकेशन पता करना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि जनरली होता क्या है, हमारा मोबाइल फ़ोन या फिर हमारे दोस्त का मोबाइल फ़ोन कहीं पर गिर जाता है, खो जाता है, तो उस सिचुएशन में मोबाइल फ़ोन को ढूंढने में काफ़ी ज़्यादा समस्या आती है, ठीक है ना। बट इस वीडियो को एंड तक देखना। इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ एक email id के थ्रू मोबाइल का लोकेशन ट्रैक करने का पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं। बट फ्रेंड्स, इसका मिसयूज आप लोग मत कीजिएगा, जब आपको ज़रूरत पड़े तभी आप लोग इसका इस्तेमाल कीजिएगा। सो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना, और अगर आप मेरे को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा देना। तो चलिए शुरू करते हैं।
देखिए, मेरे सामने दो मोबाइल फ़ोन रखा हुआ है और अभी मैं आपको इस मोबाइल फ़ोन के थ्रू इस मोबाइल फ़ोन का एग्जैक्ट लोकेशन पता करने का कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। ओके, आपके केस में आपका खुद का मोबाइल फ़ोन हो सकता है या फिर आप अपने दोस्तों के मोबाइल फ़ोन का एग्जैक्ट लोकेशन पता करना चाहते हैं, तो जो स्टेप मैं आपको अभी बताने वाला हूं इसको आप सही तरीके से फॉलो कीजिएगा। लेकिन हाँ, यहाँ पर मैं आपको बता दूं, आप इसका यूज़ सही मायने में ही कीजिएगा, मिसयूज मत कीजिएगा, अदरवाइज आपको प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, इसको मैं साइड कर देता हूं और यहां पर इस मोबाइल फ़ोन को आपको ले लेना है जो आपके पास है। उसके बाद आप अपने मोबाइल फ़ोन में जनरली आप लोग Gmail ऐप का इस्तेमाल तो करते ही होंगे, आप Gmail ऐप को ओपन कर लीजिए। ये रहा Gmail application, इसको आप ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद इस तरह का पेज आएगा। अब यहाँ पर आपको अपने अकाउंट पर यानी कि लोगो पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का पेज आपके सामने आ जाएगा और यहाँ पर देखिए आपको मैनेज अकाउंट या गूगल अकाउंट का ऑप्शन दिख जाएगा। तो आप क्या कीजिएगा, गूगल अकाउंट पर क्लिक कर दीजिएगा। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको दिखेंगे, ठीक है ना। यहाँ पर आपको करना क्या है, स्लाइड करना है कुछ इस तरीके से, और एक ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखेगा सिक्योरिटी, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद इस तरह का पेज आ जाएगा और अब आपको सबसे नीचे स्क्रॉल डाउन करके आ जाना है। और दोस्त मैं आपको बता दूं, इस प्रोसेस को करने के लिए आपको एक email id की ज़रूरत पड़ेगी। उनका email id आपको पता रहना चाहिए जिसका आप ट्रैक करना चाहते हैं। यानी कि मान लो आप अपने दोस्तों के मोबाइल फ़ोन का एग्जैक्ट लोकेशन पता करना चाहते हैं, तो उस डिवाइस में जो भी email id लॉगिन किया हुआ था वो email id आपको पता होना चाहिए और उस email id का पासवर्ड भी आपको पता होना चाहिए, तभी आप इस प्रोसेस को कर पाएंगे, अदरवाइज नहीं कर पाएंगे। इस बात को आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए your devices का सेक्शन आ चुका है और इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बताया जाएगा कि यह जो Gmail आईडी है किस किस डिवाइस में और कितने डिवाइस में लॉगिन किया हुआ है, ठीक है ना। यहाँ पर आपको दिख जाएगा। तो आपको सिंपल करना क्या है, बैक करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा फाइंड ए लॉस्ट डिवाइस। देखिए यह फाइंड ए लॉस्ट डिवाइस, इस पर आपको क्लिक करना है।
इस पर क्लिक करने के बाद इस तरह का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आपको डिवाइस सबसे पहले चूज करना है। यहाँ पर ये बताया गया है कि जिस जिस डिवाइस में, जिस भी फ़ोन में आपका यह Gmail अकाउंट लॉगिन किया हुआ है वो सारे के सारे फ़ोन का मॉडल नंबर यहाँ पर आपको दिख जाएगा और उस डिवाइस का नाम भी यहाँ पर आपको दिख जाएगा, ठीक है ना। तो आप सिंपल उस डिवाइस को सेलेक्ट कर लीजिए जिसको आप पता करना चाहते हैं, जिसका आप लोकेशन ट्रैक करना चाहते हैं। तो आप यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। ओके, तो जैसे कि मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, उसके बाद देखिए इस तरह का पेज आ जाएगा। अभी मेरे केस में यहाँ पर दूसरा Gmail अकाउंट सेलेक्ट हो रखा है। आप इस एरो वाले ऑप्शन पर क्लिक करके वही Gmail अकाउंट सेलेक्ट कीजिए जो Gmail अकाउंट इस डिवाइस में, यानी कि इस फ़ोन में जो फ़ोन आप ढूंढना चाहते हैं उस फ़ोन में लॉगिन किया हुआ है, वही email id यहाँ पर भी आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पर मैंने email id सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद कंटिन्यू कर देना है। अब यहाँ पर जैसा कि मैंने आपको पासवर्ड डालने के लिए बताया था, यानी कि पासवर्ड आपको याद रखने के लिए बताया था, तो आप यहाँ पर पासवर्ड डाल दीजिए उसी Gmail अकाउंट का और साइन इन पर आप क्लिक कर दीजिए। तो देखिए यहाँ पर मैंने पासवर्ड इनपुट कर दिया है। अब साइन इन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप साइन इन पर क्लिक करेंगे फिर से आपको डिवाइस नेम और मॉडल नंबर आपके सामने आ जाएगा। आप सिंपल उस डिवाइस को सेलेक्ट कर लीजिएगा जिसको आप ढूंढना चाहते हैं, जिस डिवाइस का लाइव लोकेशन ट्रैक करना चाहते हैं, ठीक है ना। तो आप यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद देखिए आपके सामने इस तरीके से एग्जैक्ट लोकेशन आ जाएगी, ठीक है। मैं आपको जूम करके तो नहीं दिखाऊंगा, लेकिन जैसे ही आप यहाँ पर जूम करेंगे तो उस डिवाइस का, यानी कि इस मोबाइल फ़ोन का एग्जैक्ट लोकेशन यहाँ पर आपको पता चल जाएगा, ठीक है। उसके बाद इतना ही नहीं, मैं आपको बता दूं नीचे में देखिए आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कि इस मोबाइल फ़ोन की जो बैटरी है कितना परसेंट चार्ज है, और मैं अभी आपको दिखा भी देता हूँ। देखिए यहाँ पर मैसेज भी मुझे आया हुआ है less than twenty percent off battery, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको ओके कर देता हूँ, don't turn on. और यहाँ पर देखिए मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ, इसमें भी आपको ट्वेंटी परसेंट ही दिखेंगे, ठीक है ना। देखिए राइट हैंड साइड के टॉप कॉर्नर में आपको दिख रहा होगा और यहाँ पर भी आपको ट्वेंटी परसेंट ही दिख रहे हैं, ओके। उसके बाद यहाँ पर आ जाइए, यहाँ पर आपको मॉडल नंबर और डिवाइस का नाम दिख जाएगा। उसके बाद इतना ही नहीं, आप नीचे आ जाइए, यहाँ पर देखिए आपको नेटवर्क का भी नाम दिख जाएगा। जैसे कि अभी मैं इस मोबाइल फ़ोन से वाईफाई को कनेक्ट कर रखा हूँ यहाँ पर इस डिवाइस में, इस वजह से मेरे डिवाइस का नाम यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। अगर आपके केस में, यानी कि जिस डिवाइस का एग्जैक्ट लोकेशन आप पता करना चाहते हैं उस डिवाइस में जो भी सिम कार्ड लगा होगा उस सिम कार्ड का नाम यहाँ पर दिख जाएगा, ठीक है ना। तो आपको इससे पता चल जाएगा कि इसमें यह सिम कार्ड लगा हुआ है। उसके बाद इतना ही नहीं, आप अगर मान लीजिए एग्जैक्ट लोकेशन तक पहुंच चुके हैं, अपने मोबाइल फ़ोन के नज़दीक पहुंच चुके हैं, उसके बावजूद भी आपको मोबाइल फ़ोन नहीं मिल रहा है, तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा प्ले साउंड। इस पर जब आप क्लिक करेंगे अपने मोबाइल फ़ोन से तो इस डिवाइस में ऑटोमेटिक रिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। देखिए प्ले साउंड करता हूँ तो देखिए यहाँ पर रिंग स्टार्ट हो चुका है, ठीक है ना। और आप इसे स्टॉप कर सकते हैं यहाँ से।
तो देखिए मैंने स्टॉप किया तो साउंड भी स्टॉप हो चुका है। और अगर आप अपने डिवाइस को सिक्योर करना चाहते हैं तो सिक्योर कर सकते हैं, या फिर इरेज करना चाहते हैं, मान लीजिए आपका डिवाइस खो गया है, मिल नहीं रहा है, तो आप यहां से इरेज डिवाइस पर क्लिक कर दीजिएगा और सारा का सारा जो उसमें जो भी डाटा होगा इस डिवाइस में इसको आप डिलीट कर सकते हैं, ठीक है ना, अपने मोबाइल फ़ोन से। तो उसके बाद गेट डायरेक्शन का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके आप गूगल मैप के जरिए डायरेक्शन पता कर सकते हैं कैसे कैसे कहां पर मुझे जाना है ताकि मेरा मोबाइल फ़ोन मिल जाए, ठीक है, ताकि मैं अपने मोबाइल फ़ोन के एग्जैक्ट लोकेशन पर पहुंच पाऊं। तो आपको डायरेक्शन पर क्लिक करना है, आपको रास्ता बता दिया जाएगा। ओके, तो इस तरीके से आप सिर्फ एक email id के थ्रू किसी भी मोबाइल फ़ोन का एग्जैक्ट लोकेशन पता कर पाएंगे।
मुझे उम्मीद है दोस्त इस वीडियो को देखने के बाद अब आप लोग भी अपने या फिर अपने दोस्तों के मोबाइल फ़ोन का लोकेशन सिर्फ एक email id के जरिए ट्रैक कर पाएंगे। इसके बावजूद भी अगर आपको किसी भी प्रकार की परेशानी है या फिर और भी किसी भी प्रकार का सवाल मन में चल रहा है तो आप मुझे नीचे कमेंट कर दीजिएगा। तो फिर मिलता हूँ आपसे फिर से किसी इन्फॉर्मेटिव कंटेंट के साथ, तब तक के लिए वंदे मातरम।